Hello, good morning my dear friends. आज फिर से हम आ गए हैं आपके सामने एक ऐसी वीडियो लेकर के जो तहलका मचाने वाली वीडियो है। नाम है उसका Quadrilateral. माने तो Shiv mani sir जब भी आते हैं क्या लेकर आते हैं? पूरा निचोड़, फुल कंसेप्ट, पूरी वीडियो, भले ही 40-45 मिनट हो जाए लेकिन आपको पता है कंसेप्ट नहीं छूटना है कोई भी। Quadrilateral पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम लोग सिंपल सिंपल बातें करेंगे, Quadrilateral के बारे में जान लेते हैं। वैसे Quadrilateral है क्या? सब बच्चे जानते हैं कि चार साइड वाला जो होता है उसे Quadrilateral कहते हैं। लेकिन हाँ, अगर तुमसे यही पूछा जाए कि Quadrilateral आया कहाँ से है तो नहीं आ, नहीं आता। देखो मैं आपको बताता हूँ, एक ये व्यक्ति होते हैं जिनका नाम होता है पॉलीगन, राइट। बेटा पॉलीगन होते हैं दो टाइप के, सिंपल सा कंसेप्ट है सर। पॉलीगन दो टाइप के कैसे? कॉनकेव और कॉन्वेक्स। सर ये तो सर मिरर और लेंस होते हैं। सर कॉनकेव कॉन्वेक्स पॉलीगन कहाँ से आ गए? मिरर है ये तो, लेंस है, बिल्कुल होते हैं, टेंशन न लो। मैं पॉलीगन मैथमेटिक्स है भाई, सारा फिजिक्स साइंस मैथ यही पढ़ लोगे, मैथ में भी तो पढ़ लो कुछ, तो मैथ में देख लेते हैं क्या कॉनकेव और कॉन्वेक्स। सर ये कॉनकेव का हिस्सा क्या है? Suppose that by the way ऐसे समझते हैं, ये देखो साइड है इसमें एक दो तीन चार और पाँच, कितनी साइड है? पाँच। अगर इसके अंदर हमने दो पॉइंट लिए और इनको ज्वाइन किया, ये अगर दो लाइन को काट गया, दो लाइन सेगमेंट को काट गया, तो वो क्या बोला जाएगा? Concave, right. Sir क्या इसमें पांच साइड वाले में ही ऐसा हो सकता है? यस, पांच साइड वाले में ही ऐसा हो सकता है, यस। वहीं पे देखो आपको मैं बताता हूं कितनी साइड है, वन टू थ्री फोर। तो सर ये चार साइड में भी हो सकता है ऐसा? हाँ बिल्कुल, चार साइड में भी कॉनकेव होता है। कॉनकेव माने झुका हुआ, पता है ना। चलो सर ट्रायंगल पे हो सकता है क्या? नो, ट्रायंगल में ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो ट्रायंगल एक पहला शेप ऐसा है जो कि किसका है? कॉन्वेक्स का है, ओके। दूसरा पार्ट इसका Quadrilateral. सर Quadrilateral तो इसमें भी आता है, इसमें भी आता है, हाँ बिल्कुल आता है। इस Quadrilateral में चार साइड है, इस Quadrilateral में भी चार साइड है। ये कॉनकेव वाला है। बहुत बेहतरीन चीजें मिलने वाली हैं, टेंशन न लो, वीडियो छोड़ना मत, स्किप नहीं करनी है वीडियो को। पता नहीं कौन सा पॉइंट आप मिस कर पाओ, कर जाओ। और पता है क्या होगा, अगर आप स्कूल में जाओगे ना और किसी बच्चे से पूछ लो कॉनकेव और कॉन्वेक्स क्या होता है, नहीं आता। Quadrilateral होता है, चार साइड वाला होता है, Quadrilateral होता है, इतना पता होता है। अरे भाई Quadrilateral चार साइड इसमें भी है, चार इसमें भी है, इसमें आठ तो नहीं दिख रही अभी, चार ही है। और इन चारों साइड की अगर बात करो ना तो दोनों Quadrilateral में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? ये कॉनकेव है और ये कॉन्वेक्स है, राइट। पेंटागन भी हो सकता है, यस बिल्कुल हो सकता है सर। अब हमें ये बता दो एनसीईआरटी क्या पढ़ाता है आपको, बोर्ड एग्जाम्स में क्या पढ़ाया जाता है, ठीक है, दोनों सिक्स सेवन एट क्लास में अगर आप पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल ये कॉनकेव हम लोग जानते हैं, कॉन्वेक्स की बात करो कॉन्वेक्स भी जानते हैं। तो अभी देखो हम लोग क्या बात करते हैं, ट्रायंगल कॉन्वेक्स के पढ़ते हैं हम लोग अभी टेंथ क्लास में, इलेवेंथ में, और इसके बाद में नाइन जैसे आ, आगे एसएससी बैंक रेलवे वगैरह के एग्जाम जैसे देते हैं, वहाँ पे आपको यूपी टेट सी टेट का एग्जाम देते हैं, तो इनके लिए तो जान है भाई, आपको भी आगे चल कर के यही पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। चलो तो बात कर लेते हैं। अच्छा एक बात बताओ, first polygon, first convex polygon क्या होता है? पता चला? ट्रायंगल। बिल्कुल टिक करके आओ। ऑप्शनल क्वेश्चन अभी अगर आते हैं ना ऐसे तो बच्चा गायब हो जाएगा, गायब। मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं, क्लास में पूछ के पता कर लेना। अगर बच्चा कोई जवाब दे दे तो बात करना। फिर वही आता है सिंपल वाला क्वेश्चन रटने में भी, क्या रूट टू क्या है, बच्चा रोते हुए लिखता है सर इरेशनल नंबर है, इरेशनल। सर इरेशनल कैसे? सर याद है बस, कैसे होता है नहीं पता। मैंने दो वीडियो में डिस्कस किया है इसको। एक तो ट्रिग्नोमेट्री वाली जो फंक्शन वाली वीडियो है हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, उसमें भी हमने रूट टू को डिस्कस किया है, और वहीं पे रियल नंबर में तो किया ही होगा, सिंपल। चलिए ओके, तो दो टाइप के हैं, कौन कौन से, अब चलो गिनती गिनते हैं कैसे। तीन साइड वाला ट्रायंगल, चार साइड वाला, सर ऐसे ही नहीं, डेफिनेशन पर आओ। A closed plane, standard definition, वो नहीं वही आ Quadrilateral जो होता है, आ Quadrilateral हैविंग फोर साइड्स। अरे भाई ये कोई डेफिनेशन है? सब सत्यानाशी हो जाती है पढ़ाई की, क्या इसीलिए पढ़ते हैं? अरे भाई पढ़ ही रहे हो तो थोड़ा अच्छे से स्टैंडर्ड डेफिनेशन के साथ। A closed plane figure, a closed plane figure having exactly four side, okay, having exactly four sides are known as quadrilaterals. इतनी बात समझ गए। Quadrilateral पर आ गए। प्रॉपर्टी सबकी होती है, ट्रायंगल की भी होती है, एंगल सम प्रॉपर्टी है, इक्वलिटी है। ट्रायंगल की इक्वलिटीज पे बात करो तो उनमें जितने भी प्रॉपर्टीज आते हैं, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी है, सेंट्रोइड की प्रॉपर्टी, ऑर्थो सेंटर की, इन सेंटर की, सरकम सेंटर की, कितनी प्रॉपर्टी बताऊंगा, सारी आने वाली है, टेंशन न लो, सारी चीजें होने वाली हैं। आगे चलो, ट्रायंगल का टॉपिक जैसे हम बनाएंगे ना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वाला जो क्वेश्चन लेके आने वाले हैं आगे, उसमें सब सभी सभी प्रकार की प्रॉपर्टीज कवर करने वाले हैं। तो पेंटागन के बाद क्या आएगा, हेक्सागन, हेक्सागन के बाद hepta, octa, nona, deca, n side polygon. Triangle का सम कितना, इंटीरियर एंगल का, ट्रायंगल का नहीं बल्कि ट्रायंगल के तीन एंगल, इनका सम कितना, 180 डिग्री, ठीक है। Quadrilateral के चारों एंगल जोड़कर कितना आता है, 360 डिग्री। पेंटागन के चारों एंगल, सर बस इतना ही आता है, इससे ज्यादा मुझे नहीं आता, इससे ज्यादा सिखाना भी मत, नहीं नहीं, है ना, लेकिन ऐसा नहीं, सीख लो बेटे। फॉर्मूला होता है n minus two into one eighty degree, ठीक है, ऐसे समझ लो। और बड़े लेवल पे यही फॉर्मूला जो होता है n minus two into pi, ठीक है, sum of interior angles of polygon, ठीक है, एपी में यूज किया जाता है जी, एपी में, एपी में इसके क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। चलो आगे चलते हैं, अभी तो हाल फिलहाल यही सीख लेते हैं। एन की जगह पर तीन लाओ, ट्रायंगल है ना, तीन साइड होंगी या तीन एंगल होंगे, कुछ भी समझ लो। तीन में से दो गया तो एक आएगा, एक का मल्टीप्लाई 180 में करोगे तो 180 आएगा। ऐसे एन की जगह पे चार Quadrilateral के लिए बात करना चाहते हो तो चार माइनस दो करने से दो आएगा, दो का मल्टीप्लाई 180 में करोगे 360 आएगा। सर पेंटागन अब तो आता है सर निकालना, पाँच माइनस दो करने से तीन आता है, तीन इंटू वन एट्टी कर देंगे तो ये आ जाएगा फाइव फोर्टी। सर बस अब सीख गए है ना। Question, if n is equal to 12 then find the sum of find the sum of interior angles, interior angles of polygon, right? क्या करना है सर इसका आंसर आता है तो कमेंट करो, नहीं आता कोई बात नहीं, ठीक है। और कोई टॉपिक अगर चाहिए तो कमेंट करना, लिख दो भाई, नजर पड़ेगी तो पक्का बनाऊंगा टॉपिक, टेंशन ना लो, है ना। आगे चलते हैं।
ये था सब बेसिक बेसिक एंगल के बारे में जान गए। अब आते हैं असली बात पर। बेटे Quadrilaterals के अंदर हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, देखो Properties of Quadrilaterals. इससे पहले एक चीज मैं आपको पढ़ाऊंगा सिंपल वाली, ये सबको आती है, ठीक है, मुझे भी आती है, टेंशन नहीं लेना, और आपको भी आता है, लेकिन हाँ जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसे नहीं आता होगा, हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता रहा हूं, और सीखा भी होगा। बहुत अच्छी बात, ऐसे होनहार बच्चे होते हैं जिनको आता है, वो वास्तव में ऐसे बच्चे हैं जो आगे चल कर के भविष्य में बहुत अच्छा करेंगे, अपने सब्जेक्ट पर, अपने स्कूल के लिए भी अच्छा करेंगे, अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट के लिए भी, और टीचर्स के लिए तो भाई अच्छा होता ही है। बच्चा पढ़ाते तो हम सभी हैं, बीस बच्चे पढ़ा रहे हैं, पचास बच्चे पढ़ा रहे हैं, पाँच सौ बच्चे पढ़ा रहे हैं, दो हज़ार बच्चे पढ़ा रहे हैं, क्या दो हज़ार टॉपर बना सकते हैं हम? नहीं ना। हाँ, ऐसे होता है। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आना है। सॉल्यूशन कैसे आएगा, कैसे आने वाला है? अगर हम पढ़ाई करते हैं तो ईमानदारी से पढ़ो, जितनी देर पढ़ रहे हो ईमानदारी से पढ़ो, नहीं पढ़ा जा रहा है तो बंद कर दो, बाद में पढ़ लेना, रोते गाते नहीं पढ़ते, है ना। चलो Quadrilaterals आते हैं। एक व्यक्ति है Quadrilaterals, चलो क्वाड्रिलेटरल लिया एक, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल की बात की गई तो पता चला कि एक नाम होता है trapezium. अब इसे जो भी जो भी पढ़ते हैं, ठीक है, पढ़ लो। trapezium में ही बात करो तो एक आता है आइसो सेलिस trapezium. भाई साहब क्वेश्चन एक भी नहीं छूटेगा, टेंशन ना लो, थोड़ा सा तसल्ली रखो, ठीक है। भाग नहीं सकता हूं, है ना, और सीखने के लिए भागने की जरूरत नहीं पड़ती, है ना। पेशेंस, जिनके अंदर पेशेंस है, हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूं, बहुत कामयाब बच्चे हैं वो, कामयाब बच्चे होने वाले हैं। और कामयाब बच्चे वही होते हैं जिनके अंदर पेशेंस है। और जो ये सीखते हैं ना स्किप करके, स्किप स्किप करते चले गए, होगी पढ़ाई। एक घंटे का मटेरियल तुम पाँच मिनट में पढ़ना चाहते हो तो वो पाँच मिनट का ही तो नॉलेज आएगा तुम्हारे अंदर भाई साहब। ऐसा तो हो नहीं सकता कि तुम पाँच मिनट के अंदर सारा स्किप कर कर के कर कर के सारा सब सीख जाओगे। तो पाँच मिनट वाला ही नॉलेज आने वाला है। सीधे से है भाई, जितने मिनट तुम पढ़ाई करोगे, जितने घंटे पढ़ाई करोगे, उतना नॉलेज आएगा, ठीक है। इससे स्किप करने वाली आदतें जो होती हैं ना, वो मार्क्स भी स्किप हो जाते हैं उनके। पेपर आया, अब स्किप कर करके पढ़ा था तो स्किप कर करके ही मार्क्स आते हैं, सिंपल, राइट। trapezium के बाद यहाँ पे एक व्यक्ति आते हैं जिनका नाम होता है Parallelogram जो भी है, ठीक है। शॉर्ट में कुछ लोग ऐसे भी लिख देते हैं सेकंड जीएम, अब जो भी होता है लिखते हैं, हम भी लिखते हैं, टेंशन ना लो, है ना, टेंशन नहीं लेनी सर। बाकी का और ये सब बचा है, हाँ इनकी भी बात कर लो। पैरेललोग्राम, Parallelogram जो भी होते हैं इनको क्या करते हैं, इनको कुछ इधर रखते हैं, ठीक है। एक व्यक्ति है, इनका नाम है rhombus, ठीक है। दूसरे व्यक्ति एक हैं जिनका नाम है Square. सर इनको बहुत नीचे पहुंचाया है ना आपने, हाँ कुछ तो है इनके साथ गड़बड़ होने वाला है। यस, अगर मैं इनको नीचे पहुंचा रहा हूं तो इनका कुछ मतलब होगा। जैसे मैं बना रहा हूं वैसे भाई साहब जल्दी जल्दी बना लो फटाफट, इसके बाद पढ़ेंगे फिर सीखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिख दूं क्या बचा है, rectangle. अब आते हैं असली कहानी पर, ये सब हटा दो यार। हम्म चलो Quadrilateral के बाद की बात करते हैं। ये पूरा फुल डायग्राम बना तो लिया, लेकिन इससे मैं आपको बताता हूँ कम से कम पचास क्वेश्चन बनाऊंगा। हाँ सर इतने से पचास, बिल्कुल इससे पचास क्वेश्चन बना दूंगा, एमसीक्यू लीनियर क्वेश्चन। बने रहिए और आप लोगों के सारे दिमाग में सेट कर दूंगा क्वेश्चन। देखो कैसे बेटा, पहला क्वेश्चन तैयार होता है Quadrilateral is kite, true और फॉल्स में बना लेगा, ऑप्शनल बना देगा। Quadrilateral kite होता है या kite Quadrilateral होता है, सिंपल सिंपल समझते हैं, ये बताओ Quadrilateral kite होता है या kite Quadrilateral होता है? स्टेटमेंट तो एक सही होगी। Quadrilateral को kite कहते हैं या kite को Quadrilateral कहते हैं? Is kite is a is kite quadrilateral, is quadrilateral kite. ठीक, दो क्वेश्चन किए, एक ना एक को गलत होना पड़ेगा। मैं आपको सिंपल लॉजिक बताता हूं। चलो Quadrilateral है, इनके तीन बच्चे, trapezium, kite, parallelogram, right. Isosceles trapezium किसका? trapezium का। Parallelogram के कितने? तीन बच्चे, राइट, ये तीन है। kite का क्या हुआ? ऐसे मान लो शादी नहीं हुई, ठीक है। इसके स्टैंडर्ड टाइप मिल जाएंगे देखने को, जैसे कि इसका है, आगे देख सकते हैं, ठीक है। Trapezium is quadrilateral, kite is quadrilateral, parallelogram is quadrilateral. तीन क्वेश्चन रेडी हुए। यस, जैसे बता रहा हूं वैसे समझ लो।
Kite is quadrilateral, trapezium is quadrilateral, parallelogram is quadrilateral, right. Quadrilateral is not kite. Question आएगा तो ऐसे ही ट्रू ट्रू रट लो, ट्रू ट्रू क्वेश्चंस रट लो या सीख लो, समझ लो। ये देखो क्या होता है, जब नीचे से ऊपर की तरफ इस टाइप से मैंने इसे डिजाइन किया है कि नीचे से ऊपर की तरफ चलेंगे वो ट्रू करते चले जाना, ऊपर से नीचे अगर लौटना शुरू करोगे फॉल्स कर देना। आपके कितने सारे क्वेश्चन रेडी हो गए। सुनो, isosceles trapezium is quadrilateral, yes. Isosceles trapezium is trapezium, yes. Trapezium is isosceles trapezium, no, right. तो ऐसे समझो, राइट। अच्छा इधर आ जाओ, तो यहां से एरो ऐसे लगा दें, rhombus is parallelogram, right, square is parallelogram, okay. चलो rectangle is parallelogram. बहुत बेहतरीन चीजें मिलने वाली हैं और आगे अभी तो प्रॉपर्टी पढ़नी बाकी है, बहुत सारा तो उन्हीं से खेल होने वाला है, सारा ज्योमेट्री उन्हीं से होने वाला है। चलो इसमें एक चीज और समझते हैं बेटा, rhombus rectangle नहीं होता, rectangle rhombus नहीं होता, Square rhombus होता है, ओके, Square rectangle होता है, rectangle rhombus नहीं होता, rhombus rectangle नहीं होता, rectangle Square नहीं होता, समझ गए? इतने बेहतरीन कंसेप्ट हैं, दो मिनट पूरा फॉर्मेट बना लो, कहानी खत्म, दैट्स गुड। आगे चलते हैं, उम्मीद करता हूं समझ पाए होंगे, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो नहीं पड़ेगी। आगे चलते हैं, ये है सब जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं, इनकी बात करो, क्या है भाई पेरीमीटर्स। अब देखो मैंने पढ़ा क्या क्या है, इनको एक बार पहचान भी लेते हैं, ठीक है, ध्यान से। पहला पॉइंट हमने पढ़ा Quadrilateral. मैं सारी चीजें डिस्कस करने वाला हूं, अब थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ाता हूं। Quadrilateral के बाद मैंने क्या देखा था, trapezium, ठीक है, सबको पहचानते जाते हैं। तीसरा हमने क्या देखा, आइसोसेलेस, अरे भाई रुक जाओ, isosceles trapezium, clear, isosceles trapezium. फिर क्या देखा था, चलो kite ले लेते हैं, kite पतंग उड़ाएंगे, हम्म। फिर क्या था, जो भी है ये है Parallelogram, सभी बच्चे जानते हैं, है ना, मुझे छोड़कर। बेटा Parallelogram के बाद क्या आता है? कुछ भी ले लो, चलो rhombus को रख लेते हैं, ये भी ऐसी टेढ़ा मेढ़ा तो दिखता है भाई, है ना, rhombus. इसके बाद ले लेते हैं इसको rectangle को। rectangle के बाद नंबर आता है किसका? चलो ये भाई साहब सबसे लास्ट में, सबसे नीचे, सबसे छोटे आदमी है यही, लेकिन बेचारे हैं सब कुछ। क्या अब चलो इमेजिनेशन पर आते हैं। मैंने मिटा दिया इसलिए मिटा दिया कि आप लोगों को बस एक्सप्लेन कर पाऊं, दिमाग में सेट करा पाऊं। Yes, square is quadrilateral, yes. Rhombus is quadrilateral, yes. Rectangle is quadrilateral, yes. नीचे से ऊपर चल रहे हो, हाँ बिल्कुल डन। चले, square is parallelogram, yes. Rhombus is parallelogram, yes. Rectangle is parallelogram, yes. Okay, kite is quadrilateral, yes. Parallelogram is quadrilateral, yes. इधर क्या था याद करो, trapezium, trapezium is quadrilateral, yes. Isosceles trapezium is trapezium, yes. Isosceles trapezium is quadrilateral, yes. कितने क्वेश्चन हो गए इनके? जस्ट निगेशन ले लो नोट वाले, ठीक है, नोट वाले ले लो तो ऊपर से नीचे आना शुरू हो जाओगे, राइट। और वहीं पर एक खास बात मैंने जो बताई थी, क्या rhombus rectangle नहीं होता, rectangle rhombus नहीं होता, ठीक है, इस बात को जरा ध्यान देना। अब आते हैं पेरीमीटर्स पर इनके, एक सिंपल सी लाइन बेटा, perimeter की डेफिनेशन आप लोग जानते हैं, नहीं जानते हैं, बताते हैं। आप perimeter is a boundary of any figure या एनी शेप, जो भी है, ठीक है, डन। इस लाइन को याद रख लो इतना सा बस। फिर चलते हैं एक एक करके, इधर से शुरू करते हैं, है ना, पेरीमीटर्स पढ़ते हैं। Square का perimeter, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं पेरीमीटर्स। सिंपल है, पढ़ा चुके हैं, एक बार और पढ़ा चुके हैं पीछे वीडियो पर, और फिर भी चारों साइड बराबर होती हैं, चारों साइड अगर बराबर होती हैं, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन हाँ थोड़ा सा आप समझ लें। यहाँ से चलना शुरू करो, कितने चल गए ए, यहाँ से यहाँ पे आ गए कितने ए, यहाँ से यहाँ पर आ गए कितने प्लस ए, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक आ गए तो कितना प्लस ए, टोटल कितना हो गया फोर ए। इसको कहते हैं फोर टाइम ऑफ साइड।
ठीक है। वहीं पे अगर rectangle ले लो, rectangle में क्या होता है, rectangle कैसे होता है, ऐसे होता है, ठीक है। लंबाई ए चौड़ाई ए, लंबाई चौड़ाई बराबर होती है। यहाँ से चलना शुरू करो, ये हो गई एल, ये हो गई बी, ये हो गई एल, ये हो गई बी, मतलब टोटल क्या, L plus B plus L plus B. Sir कैसे, यहाँ से कोई बच्चा चलना शुरू किया, यहाँ तक चला कितना एल, यहाँ से इतना कितना बी, यहाँ से यहाँ तक कितना एल, यहाँ से इतना बी। बेटा जोड़ना, दो बार एल आ गया और दो बार बी आ गया, तो total two into bracket L plus B. इसे तो रटते थे, अब क्या हो रहा है, अब बनाते हैं, ठीक है। तो rhombus के लिए देखो क्या है, अभी सारी चीजें हम लोग समझने वाले हैं। तो क्या करना है, अब हम लोग क्या करेंगे, किसी भी प्रकार के perimeter के लिए बाउंड्री पर काम करेंगे। इनके शेप जान लेते हैं, इनको पहचान लेते हैं, क्योंकि बिना पहचाने सारा गड़बड़ होने वाला है। बेटा Quadrilateral का मतलब कैसे भी बना लो, चार हाथ पैर होने चाहिए। A B C D quadrilateral है, इसके अंदर की खास वजह, खास चीजें, एक जो डायगोनल होता है Quadrilateral को दो ट्रायंगल में डिवाइड करता है, वो दो के दो ट्रायंगल कैसे होंगे किसी को नहीं पता, राइट। दूसरी बात है कि दूसरा डायगोनल भी होता है इसके अंदर, इन दोनों डायगोनल की बात कर लो तो कुछ भी हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइड है, इसका कोई भी लॉजिक नहीं है। एक लॉजिक जरूर है कि इन चारों के एंगल को जोड़ लो तो फिर आता है कितना, 360 डिग्री। ओके, इसको पढ़ चुके हैं हम लोग, हम्म फिगर भी बनाएंगे और आगे पेरीमीटर्स और इनके कंसेप्ट, एरिया जो Quadrilaterals की भी बात करेंगे, ठीक है। तो अभी कर लेते हैं जल्दी जल्दी से। बेटा Square का एरिया कैसे, अच्छा एरिया है क्या, इसको समझ लेते हैं, ठीक है। ये देखो अंदर वाला जितना भी पोर्शन है, जो शेप होती है, जितना भी सराउंड कर रखा है एरिया, जितनी भी रीजन को, जितने भी जगह को सराउंड कर रखा है, वो है उसका एरिया, ठीक है, ऐसे समझ लो। तो Square का एरिया क्या होता है, फोर ए Square, ठीक है, जल्दी जल्दी समझ, sorry, side into side A square. इसका एरिया एल इंटू बी, ठीक है। इसका एरिया, rhombus का एरिया जो होता है वो कैसे निकालते हैं आप लोग जानते हैं, one upon two diagonal one into diagonal two, ऐसे भी निकालते हैं। और दूसरा तरीका जो है इनका वो है rhombus के जो डायगोनल होते हैं राइट एंगल पर बाइसेक्ट करते हैं, तो इसलिए इसमें पाइथागोरस थ्योरम भी यूज हो जाती है। वहीं पे Parallelogram के एरिया के लिए बेस इंटू करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड लगाते हैं, करस्पॉन्डिंग हाइट लगाते हैं। kite के एरिया के लिए हम लोग क्या करते हैं, ट्रायंगल को दो टुकड़ों में, मतलब क्वाड्रिलेटरल एक kite जो होती है, kite को दो टुकड़ों में बांट लेते हैं और दोनों ट्रायंगल उसके बराबर होते हैं, कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल दो टाइप से बनता है ये। ये देखो, अगर कोई पतंग होती है ऐसे उड़ाते हैं ना, है ना, अगर तुमने ये वाला डायगोनल लिया, ओके, तो ये ट्रायंगल दोनों अलग अलग दिख रहे हैं, ठीक है। और वहीं पे अगर तुम ये वाला डायगोनल ले लो, बेटा ध्यान से समझना, ये वाला डायगोनल, तो क्या होता है देखो, ये वाली साइड इसके बराबर, एडजेसेंट पेयर, एडजेसेंट साइड का जो पेयर होता है वो इक्वल होता है, तो ये वाली दोनों साइड बराबर होंगी आपस में, और ये तीसरी वाली कॉमन है दोनों ट्रायंगल में, देख लो पहचान लो। और इससे लगाते हैं, ठीक है, इसे पहचानते हो, S S S criterion of congruency, congruency criterion है जो एस एस एस, तो इससे हम लोग इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूव कर लेते हैं। तो एक ट्रायंगल का एरिया निकाल लो, दूसरे का ऑटोमेटिक आ जाएगा, है ना, डबल करके। तो इसका एरिया कैसे निकालेंगे, वही हीरोइंस फॉर्मूला लगा करके, इस बात को समझ गए, है ना, Heron's formula. Okay, isosceles trapezium का एरिया कैसे निकालते हैं सर, आइसोसेलेस trapezium की भी बात कर लो। आइसोसेलेस trapezium की जो खास बात है वो ये है कि इसका जो नॉन पैरेलल साइड जो होती हैं वो इक्वल होती हैं, ठीक है। नॉन पैरेलल साइड अगर इसकी इक्वल होती हैं तो एक बात तो तय होती है कि अगर इनको ऐसे और ऐसे डिवाइड करो तो इसके जो दोनों डायगोनल बराबर होते हैं, प्रॉपर्टी हम लोग बाद में पढ़ाएंगे, ठीक है। तो सीधे से बात कर लेते हैं, ठीक है। trapezium का एरिया क्या, one upon two A plus B into H, sum of parallel side distance between parallel side, ऐसे यहाँ पे लगा देंगे, sum of parallel side distance between parallel side, same concept. और दूसरा चीज, ये पैरेलल लाइंस जो होती हैं, जो ये ट्रायंगल मैंने कवर किया है, ये वाला ट्रायंगल और इधर से ट्रायंगल, ये देखो ये वाला ट्रायंगल, इन दोनों के एरिया हमेशा बराबर होते हैं, ठीक है। एरिया पे बात कर रहे हैं तो इसलिए ये चीज़ मैंने बता दी, ठीक है। बाकी का हम लोग प्रॉपर्टी करते जाएंगे आगे, इसके बाद में फिर ब्रीफ डिस्क्रिप्शन करेंगे, ठीक है। और क्वाड्रिलेटरल का एरिया के लिए मैंने बता ही दिया है क्या, ट्रायंगल कोई भी डायगोनल दे दो, उस डायगोनल को देने के बाद दो ट्रायंगल में डिवाइड हो जाएगा, और वो हीरोइंस फार्मूला वाला फॉर्म जो लगाते हैं ना, रूट के अंदर S S minus A S minus B S minus C, वो वाला लगाओगे सेमी perimeter को लेकर के आसानी से फाइंड कर लोगे, ठीक है। और वहीं पे जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के क्वेश्चन बनते हैं ना, तो वर्टिसेस ऑफ ट्रायंगल पता हो जाते हैं, क्वाड्रिलेटरल के जैसे वर्टेक्स पता है वर्टिसेस, तो वैसे भी हम लोग निकाल सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब आते हैं एक एक को प्रॉपर्टी के बेस्ड लेकर, ये सब छोड़ो, ठीक है। अच्छा, ऐसा तो नहीं किसी का मैंने एरिया ना बताया हूँ, लगभग हो गए हैं सबके, ठीक है। चलो बेटे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। वो टॉपिक हमारा जो छूट गया था पीछे था, properties of quadrilaterals, ये है इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तब तक आप लोग इसको देखो, मैं आपको पढ़ाता हूँ, इसको देखते रहो। और ये देखने का मतलब ये है कि TRIKOD Classes नाम का एक ऐप है जो प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। हमसे जुड़ना चाहते हो, मुझसे पढ़ना चाहते हो तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ क्वेश्चन सीरीज कराई जाती है। इस क्वेश्चन सीरीज की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन सीरीज के अंदर हम आपको बोर्ड एग्जाम से संबंधित सारी चीज़ें तैयार कराते हैं। वहीं पे सभी बच्चों को अलग अलग डिवाइड किया हुआ है हमने। नाइन्थ का बच्चा अलग रहेगा, टेंथ का अलग सेक्शन पर रहेगा, इलेवन ट्वेल्थ का जो बच्चा रहेगा वो अलग रहेगा। वहीं पे एसएससी के बच्चे जो हैं वो अलग मैथमेटिक्स पढ़ सकते हैं, बैंक वाले बच्चे हैं वो अलग पढ़ सकते हैं, और जिन्हें एडवांस मैथ की प्रिपरेशन करनी है, एडवांस मैथ के लिए तो भाई लाजवाब चीज़, आप अगर देख रहे हैं ना, आप सही ठिकाने पर आ गए। एडवांस मैथ का आप जो लाखों रुपए हजारों रुपए दे करके पोर्शन नहीं सीख पाएंगे ना, वो मेरे यहाँ सीखने को मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए बाकी का अभी हम लोग एक टॉपिक रह गया है जो उस पर बात करते हैं, थोड़ा सा लंबा टॉपिक है, properties of quadrilaterals, ठीक है। अगर हम properties of quadrilaterals की बात करेंगे तो properties of quadrilateral के अंदर हम लोग आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो लेकर आने वाले हैं। पूरी की पूरी वीडियो जो होगी वो किस पर बेस्ड होगी, properties of quadrilaterals. मतलब जितने ही लिखे हैं ना सबको मिला करके बेहतरीन तरीके से आपको एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। कौन कौन के डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, अगर बाइसेक्ट करते हैं तो कैसे करते हैं, राइट एंगल पे करते हैं, ठीक है, या नहीं करते हैं। अगर कोई rectangle है वो कभी उसके डायगोनल 90 डिग्री पर काटेंगे कि नहीं काटेंगे rectangle के, राइट। ऐसे क्वेश्चन आपके सॉल्व कराए जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ाने वाले थे क्या, quadrilaterals, और क्वाड्रिलेटरल में हम लोग क्या पढ़ रहे थे अभी, प्रॉपर्टीज। तो properties of quadrilaterals की अगर हम लोग बात करें तो कैसे करेंगे देखते हैं, एक एक की बात कर लेते हैं, धीरे धीरे से समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, जो कि लिखा हुआ है। क्वाड्रिलेटरल जो होता है उसके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार की चार साइड होती हैं, ठीक है, चार एंगल होते हैं, सभी बच्चे जानते हैं। इसमें कोई बड़ा सा तीर मारने जैसा नहीं है, ठीक है, इसके अंदर कोई प्रॉपर्टी नहीं होती है। राम लड़ाता एक अकेला प्रॉपर्टी होता है जिसको कहते हैं angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal to 180 degree, एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, जिसकी मदद से बेचारे के एंगल फाइंड किए जा सकते हैं, ठीक है। और दूसरा ट्रायंगल वगैरह जो बनते हैं इनमें सिमिलरिटी वगैरह दिखानी है, ठीक है, वो सब काम जो होता है वो इनका होता है trapezium का, ठीक है। Quadrilateral के बारे में सीख गए, दो डायगोनल होते हैं, ए बी सी डी चार साइड होती हैं। Quadrilateral के बारे में इतना है, प्रॉपर्टी सिर्फ एक, चारों एंगल को जोड़कर कितना 360। दूसरा बात कर लेते हैं trapezium, जल्दी जल्दी से सीखेंगे। trapezium का मतलब जो होता है वो कुछ ऐसे होता है, ठीक है, ये वाली साइड इसके पैरेलल होती है, डन। अगर मैंने लिखा ए बी सी डी तो पहली बात if A B parallel to C D, definition सिखा रहा हूं आप लोगों को, लिखेंगे कैसे, ठीक है। A B parallel to C D then A B C D is a trapezium. अगर किसी ने कहा बेटा ये बताओ trapezium की डेफिनेशन क्या, तो फिर रोना आ जाता है। क्या, if A B parallel to C D, ये शॉर्ट में लिखा रहा हूं मैं, अब इसे लॉन्ग कैसे लिखेंगे, ठीक है, समझने के तरीके से सिर्फ लिखाया जा रहा है कि आप लोगों के दिमाग में ये कंसेप्ट बैठ जाए, दोबारा इसकी जरूरत ना पड़े। A B parallel to C D का मतलब है if one pair of the opposite side is parallel, one pair, एक पेयर है ये और ये, पेयर माने जोड़ा दो चीजें, अपोजिट साइड का पेयर अगर पैरेलल है तो उसे trapezium कहेंगे। इफ, अब बोलो इसको A B parallel to C D मत बोलो, इसे क्या बोलो, इसे बोलो if one pair of parallel, one pair of opposite side, one pair of opposite side is parallel then A B C D is a trapezium. अच्छा, trapezium की खास बात क्या है, ये देखो, ये दो ट्रायंगल बन के आएंगे। trapezium का एरिया निकालना है तो इन दो ट्रायंगल के एरिया फाइंड करके जोड़ लो, निकाल देंगे, वैसे ही Quadrilateral की तरफ, ठीक है। बेटे ध्यान से अगर देखोगे तो तुम्हें एक बात यहीं पर तुरंत ही समझ आने वाली है, क्या, कि अगर ये वाला एंगल इसके बराबर कर दूं तो क्या ख्याल है आपका, है ना, पक्का डन। क्या लिखूं दूसरी प्रॉपर्टी में, पहले ही तो डेफिनेशन लिखा रहा हूं, दूसरा पॉइंट हमने क्या फाइंड किया, दिख गया, ये जो होते हैं ना एंगल दिख रहे हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, और इसमें ही बना बना के बता रहा हूं, प्रॉपर्टी आप लोग खुद लिखेंगे, ठीक है। अगर मैंने इसको ओ लिख दिया तो क्या बनेगा, एंगल बी ए ओ, क्या बनेगा, angle B A O is equal to angle क्या बनाओगे, डी सी ओ।
समझ गए? ऐसे ही ये वाला एंगल जो होता है वो किसके अल्टरनेट होता है, ये क्यों कर रहे हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स लगते हैं यहाँ पर, ठीक है बेटा, ध्यान देना। एंड बाकी का इसको लिख सकते हैं आप लोग, समझदार हैं, ए बी ओ लिख सकते हैं, angle A B O is equal to angle. जो बच्चे ज्योमेट्री से डरते हैं ना, आज उनका डर खत्म होने वाला है। मैं फिगर पे ही समझाऊंगा, फिगर पे ही सिखाऊंगा, लिखने का काम मैं अभी बता रहा हूं ना, इसके बाद नहीं बताऊंगा, आप लोग खुद लिखेंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी से फटाफट फटाफट दौड़ दौड़ के। हम्म तो ए बी ओ लिखा, यहाँ से सी डी ओ लिख दूं, एंगल सी डी ओ, ओके, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर हो गए। बेटा ये वाला एंगल जो है ना, ये इसके बराबर लिख दूं, हाँ सर, कैसे, वर्टिकली अपोजिट एंगल से। ये वाला एंगल इसके बराबर लिख दूं, वर्टिकली अपोजिट एंगल से। तो इसमें कुछ ना कुछ आया होगा, ठीक है। अभी तक हम लोग क्या पढ़ रहे थे, trapezium, ठीक है। तो trapezium जो है उसके अंदर इतनी सारी चीजें जो रहेंगी वो एंगल के बेस्ड रहेंगी, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, थर्ड। इनसे क्वेश्चन आते हैं, trapezium क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, प्रूव that करने वाले क्वेश्चन आते हैं, बहुत आसानी से आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। और वहीं पे अब आते हैं आइसोसेलेस trapezium. सर ये क्या वाला है, इसको भी पहचानते हैं। इसके अंदर की खास बात ये है कि जो ये वाली साइड है ना, इसके बराबर होती है। अच्छा, इन साइड का नाम पता है क्या होता है? इनको कहते हैं नॉन पैरेलल। क्या कहते हैं? ए बी सी डी तो पैरेलल हो गई, तो ए डी और बी सी क्या हो गई? नॉन पैरेलल साइड हो गई। Done. Non parallel side equal होती हैं, इतना पता है। अच्छा एक बात बताओ बेटा, अगर नॉन पैरेलल साइड अगर इक्वल हो गई तो पता है खास बात क्या होने वाली है? तो उनकी डायगोनल भी बराबर होते हैं। ओके, समझ गए बात को। और देखो ये वाला एंगल जितना मैंने क्लिक किया है ये बराबर होते हैं, ये इतना एंगल ये इसके बराबर होते हैं, और बाकी का एंगल एक एंगल एक दिख रहा है बराबर है, एंगल टू एंगल टू बराबर है, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट एंगल तो लिख लेते हैं सारे बच्चे। तो इसमें हमने क्या क्या सीखा? इसमें सीखा इफ डेफिनेशन देखो, A B parallel to C D and A D is equal to B C. Hello, क्या देखा?
पैरेलल है side, non parallel side equal है। अगर ऐसा कभी तुम प्रूव कर लो तो उसे तुरंत बोल दो फटाक से, क्या कि वो आइसोसेलेस trapezium है। बच्चों बच्चे अभी प्रॉब्लम पता है कहाँ करते हैं, बच्चों को यही नहीं पता है कंडीशन कौन सी होती है। मैं डेफिनेशन ऐसे क्यों लिखा रहा हूँ, इसलिए कि आपका डर खत्म हो जाए इस लिखावट से, ठीक है। और जैसे इस लिखावट से डर खत्म हो जाएगा फिर तो आप समझते हैं अपने आप को राजा बेटा हो जाएंगे, इसमें प्रॉपर्टी सीख लेंगे सारी चीजें। बेटा चल तो चलो आगे चलते हैं, इसके अंदर और भी कंसेप्ट लेकर के आए हैं। क्या है कि भाई एंगल ए एंगल बी के बराबर होता है and angle C angle D के बराबर होता है। बहुत गहराई से समझेंगे। तीसरी बात हमने सर क्या देखी थी कि AC diagonal BD diagonal के बराबर होता है, किस में होता है, आइसोसेलेस trapezium के अंदर। और बाकी का वही सब पुरानी वाली प्रॉपर्टी क्या कि चारों को जोड़ लो तो 180 आता है, दो लगातार एंगल जैसे आते हैं ना, इनके अपोजिट जोड़ लो तो इन दोनों को जोड़कर 180 आता है, ठीक है। चाहो तो लिख लो, आप लोग कर सकते हैं आसानी से, मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये वाला और ये वाला, इन दोनों को जोड़ लो तो angle A plus angle C is equal to कितना, 180 degree and angle B is equal to angle D is equal to 180 degree. बेटा इस बात को भी समझ लो थोड़ा सा। तो ये कुछ खास प्रॉपर्टीज हैं जिनमें आपको प्रॉब्लम आती है, अब नहीं आने वाली है, टेंशन मत लो, ठीक है। अब आप जहां पढ़ रहे हैं बिल्कुल सही जगह पर आ गए हैं मैथमेटिक्स के मामले में आपको। और हाँ, हमारे चैनल पर बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी यूनिक मिलने वाली हैं कि जिनको आप किताबों में ढूंढते ही रहोगे, स्कूल में ढूंढते रहोगे, ठीक है। हम लोग पढ़ाते हैं, हम लोग मैथ्स के टीचर हैं, एनसीईआरटी वाले टीचर नहीं है, मतलब समझे ना। अगर टीचर से बाहर पूछ लो क्या सर क्या पढ़ाते हैं, जवाब देगा मैथ्स, राइट। और वहीं अगर स्कूल में कोई बच्चा चार नए क्वेश्चन दे दे टीचर को, तो क्या कहेंगे, बेटा ये एनसीईआरटी की क्वेश्चन नहीं है। अगर दोबारा उसी टीचर को पूछा जाए क्या पढ़ाते हो, तो फिर समझते हो जवाब क्या, एनसीईआरटी। तो एनसीईआरटी पढ़ाते हैं। क्यों भाई बच्चों का भविष्य खराब कर रहे हो? अगर बच्चों को पढ़ाना ही है ना तो ढंग से पढ़ाओ। मैथ पढ़ा रहे हो तो मैथ के टीचर हो, मैथ सिखाओ। बच्चों को इग्नोर नहीं करना चाहिए। एक तो बड़ी मुश्किल से बेचारे चार बच्चे पूछते हैं क्वेश्चन, पढ़ने वाले चार होते हैं, बड़ी मुश्किल से तो पूछने की हिम्मत हिम्मत करते हैं।
और टीचर्स उन्हें बोल देते हैं कि बेटा ये आउट ऑफ एनसीईआरटी है या एनसीईआरटी में ये चीज़ें नहीं आती हैं, तो अब तुम्हें सीखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। एनसीईआरटी नहीं सीखोगे तो इंजीनियर भी नहीं बन सकते, ठीक है। ये भ्रम हटा दो। मैथमेटिक्स प्रॉपर तरीके से जो सीखते हैं उस पर कम से कम इतनी तो कमांड हो कि थोड़ा बहुत अगर चेंजमेंट आए तो बच्चा कर पाए, है ना। ऐसे नहीं कि भाई आपको अभी से हम आईआईटीएंस बना दे रहे हैं, नहीं। हाँ, लेकिन आईआईटीएंस बनने के लिए आपको बेसिक ऑफ मैथमेटिक्स सीखना पड़ेगा। और मैंने जो Playlist बनाई है, ये Playlist सिक्स क्लास का बच्चा, सेवेंथ का, एट्थ का, नाइन्थ का, टेंथ का, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और आई आई टी जेई तक के बच्चे जो तैयारी करना चाहते हैं एक बार देखें ज़रूर। इसलिए देखें कि जो चीज़ें थोड़ी बहुत अगर भूल गए होंगे तो वो रिकॉल हो जाएंगे, और जो नहीं आती होंगी वो न्यू चीज़ें सीख जाएंगे। बस इतना सा है। सभी लोग पढ़ाते हैं, मैथ वही है, बस सारा खेल एक्टिंग का है, बच्चे के दिमाग में डालने का है, सिखाने के तरीके का है, ठीक है। बस सीखने का माहौल है, आप बना लीजिएगा और बाकी का कर सकते हैं, है ना। चलिए अब हम लोग आ गए कहाँ पर, kite पर। पतंग उड़ाई थोड़ी सी, ऐसे थोड़ी सी उड़ाना भाई। कुछ बच्चे होते हैं उड़ाते उड़ाते खुद उड़ने लग जाते हैं, ऊपर से नीचे गिर जाते हैं कई बार, तो अपना भी ख्याल रखें। ऐसी जगह पर पतंग ना उड़ाएं, ऐसी छत पर पतंग ना उड़ाएं जहां बाउंड्री नहीं है, या बाउंड्री भी है तो इतनी मजबूत नहीं है कि आपका वजन रोक पाए, ठीक है। चलो बेटे, दो डायगोनल हैं और ख़ास बात, इनके जो डायगोनल होते हैं ना, राइट एंगल पर काटते हैं। पहली चीज समझ लो, वो काटते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं। तो पहली लाइन आपको यहां रखनी है, डायगोनल्स ऑफ kite इंटरसेक्ट। क्या करते हैं, इस शब्द को याद रखना है, intersect each other, intersect each other at 90 degree, ऐसे समझ लो, ठीक है। वैसे एट राइट एंगल लिखना ज़्यादा ठीक है, लिख लो एट 90 डिग्री, नो प्रॉब्लम बेटा। अब देखो ये बन गया और ये दोनों एंगल नब्बे नाइन्टी नाइन्टी हो गए, ये और ये इक्वल है, मतलब हाइपोटेनियस, तो आर एच एस लगाकर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट होते हैं। ये वाला ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रेंट होता है हमेशा, ये वाला ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रेंट होता है। इस बात को समझ गए। पहली कॉन्ग्रेंसी देख लो, चार ट्रायंगल बने हैं। वहीं पर अगर बात करो ए बी सी डी लिखने की, तो A B C D ऐसे लिख लो क्रम से। Quadrilateral है तो सी इधर ले लो, डी इधर ले लो, ठीक है, लिख सकते हो कैसे भी, वैसे क्रम से लिख लो, साइक्लिक ऑर्डर में तो ठीक है। A B B C C D A D, तो इसमें हमें पहली प्रॉपर्टी क्या पता चली बेटा? पहली प्रॉपर्टी हमें पता चली कि A D is equal to A B होता है and B C is equal to C D होता है, B C is equal to C D होता है। मतलब एडजेसेंट साइड्स का जो एडजेसेंट साइड्स होती हैं kite की, ये इक्वल होते हैं। डन, ओके। दूसरी बात क्या है, जो ये एंगल है इसको अगर ओ पे काट दें, मतलब ओ नाम दे दें इसे, तो हमें दूसरी चीज पता चलेगी कि angle A O B is equal to angle B O C is equal to angle C O D is equal to angle A O D रह गया जी, हाँ ए ओ डी। और ये चारों एंगल किसके बराबर होते हैं? 90 डिग्री के। ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है, ओके। थर्ड प्रॉपर्टी पर आते हैं। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट होते हैं ए ओ बी, ठीक है, ऐसे लिख लो, triangle A B O congruent triangle A D O, ठीक है, एंड बी ओ सी और C O D, triangle B O C congruent triangle C O D, ठीक है, कैश ऑन डिलीवरी, क्लियर। ये देखो आ गया है ना। चलो और देखो, ये वाला डायगोनल पकड़ के आओ नीचे, इस डायगोनल से दोनों टुकड़े अलग अलग कर लो। तो ये जो दोनों टुकड़े तैयार हुए हैं तो दो ट्रायंगल ऐसे दिख रहे हैं, नजर आ रहे हैं, ये दोनों ट्रायंगल क्या है? कॉन्ग्रेंट है, ठीक है। और जब इस डायगोनल से डिवाइड करते हैं तो ये दोनों ट्रायंगल आइसोसेलेस होते हैं। देखो ये और ये इसके बराबर है तो ये दो एंगल बराबर आएंगे, अगर ये दोनों साइड बराबर हैं तो ये दोनों एंगल बराबर आएंगे। भाई kite kite है, वास्तव में पंख उड़ा दे, पतंग उड़ा दे, कैसे उड़ती है देख लो, कितनी सारी प्रॉपर्टीज आ रही हैं जिनको तुम देख भी नहीं सकते, पहचान भी नहीं सकते, लेकिन हाँ अब देखो आज के बाद kite में प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है। ये वाला डायगोनल क्या करता है, दो ट्रायंगल बनाता है kite के, दोनों आइसोसेलेस। ये वाला डायगोनल क्या करेगा, दो ट्रायंगल बनाएगा, दोनों कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल। अरे साहब कौन कौन से, ABC triangle ABC congruent triangle ADC, ठीक है जी, क्लियर, डन।
आगे चलते हैं, बाकी का कोई क्वेरी है इनसे संबंधित बिल्कुल लिखो, कमेंट बॉक्स आपका है, खाली पड़ा है, लिख डालो फटाफट। चलो आगे चलते हैं, किसकी बात करनी है? Parallelogram की। सर यही तो है, इसके बारे में तो सर टेंशन हो रखी है, सारी टेंशन तो इसने ही ले रखी है पूरी मैथमेटिक्स की, ज्योमेट्री के अंदर पता ही नहीं चलता किसको Parallelogram बोल दूं, है ना। ये देखो ए बी सी डी, खास बात, पहला पॉइंट तो हम लोग डेफिनेशन वाला लिखते हैं, तो देखो पहले पॉइंट में ए पॉइंट, सर कैसे? ए बी सी डी के बराबर, ध्यान से सुनना, if A B is equal to C D and A D is equal to B C then, ठीक है, ए बी सी डी क्या होगा पता चल गया। B point, if A B क्या, A B parallel to C D and A D parallel to B C then, बात समझे, ए बी सी डी क्या, ए बी सी डी क्या, Parallelogram लिख देते हैं इसमें, अगर इसमें लिख देंगे तो सारा गड़बड़ हो जाएगा, बनाएंगे कहाँ। Okay, parallelogram, right, parallelogram, okay. ये दोनों क्या है डेफिनेशन, देखो दोनों डेफिनेशन लिखी कैसे बेटा, अगर अपोजिट साइड इक्वल हैं, दोनों पेयर बराबर है तो भी उसे Parallelogram बोलेंगे। अगर अपोजिट साइड पैरेलल है, मतलब ए बी सी डी के पैरेलल है, ए डी बी सी के पैरेलल है, ए बी सी डी के पैरेलल है, ये वाली साइड इसके पैरेलल, पैरेलल माने कभी ना काटे, बी सी ए डी के पैरेलल है, दोनों पेयर पैरेलल देखो तो भी Parallelogram होगा। दोनों पेयर इक्वल हैं, साइड के अपोजिट साइड के पेयर, ठीक है, opposite sides are equal then that is parallelogram. बहुत आसानी से समझेंगे, दो डेफिनेशन है इसलिए मैंने ए और बी पॉइंट बनाया इसको, ठीक है। सर तीसरी भी बना देंगे क्या? नहीं, इतनी ही बहुत है, ठीक है, इतनी ज़्यादा ज़बरदस्ती मत करो, मैथ के साथ सारा सब मैथमेटिशियन अभी बन जाओगे। आगे चलते हैं, ये देखो डायगोनल वन डायगोनल टू, पहली बात diagonal one does not equal to diagonal two, किसमें? Parallelogram में, ठीक है।
दूसरी प्रॉपर्टी हो गई, तीसरी आती है। तीसरी ओ पे काटते हैं, बाइसेक्ट ईच अदर, ऐसे लिखो, बाइसेक्ट्स, बाइसेक्ट्स डायगोनल बाइसेक्ट, बढ़िया से लिखो। इसका मतलब समझो, सारा खेल इस पे ही डिपेंड है, डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, ठीक है। और इसमें एट बैट कुछ भी नहीं लगाएंगे, बस इतना ही बहुत है, इतना ही होता ही है, ठीक है। नहीं आप ऐसे समझो कि सर इतना ही बहुत है का मतलब कुछ और तो नहीं रह गया, ठीक है। छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, टेंशन लो, भरोसा रखो, भरोसा है तो ठीक है और नहीं है तो एक क्लिक की ज़रूरत है, वीडियो छोड़ दो और निकल लो, ठीक है। देखो ए बी सी डी ये पैरेलल थी, तो यहीं पर अब आ जाते हैं। बाइसेक्ट का मतलब होता है कि डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, दोनों को एक दूसरे काटते हैं, और बाइसेक्ट का मतलब दो टुकड़े कर देते हैं। ये इसको काट के दो टुकड़े कर देगा, ये इसको काट के दो टुकड़े कर देगा। इतनी बात समझ गए? तो बेटा क्या होने वाला है, यहाँ से पता चलेगा कि ओ ए ओ सी के बराबर ये इसके बराबर आ जाएगा और ये बड़ा वाला ये इस बड़े वाले के बराबर आ जाएगा। तो जो ये फर्स्ट पॉइंट है इसी में मैं लिखूं, हिंदी भाषा में ये लिखा है और मैथ की भाषा में इधर लिख देते हैं क्या, O A is equal to O C and O B is equal to O D. अगर कभी लिखा मिले तो इसका मतलब होता है diagonal bisect each other. Okay, इस बात को समझ गए बेटा। एंगल ए एंगल सी के बराबर होता है, एंगल बी एंगल डी के बराबर होता है। अपोजिट साइड के जो एंगल होते हैं, अपोजिट साइड से जो एंगल बनते हैं ना बीच में, तो सीधे से कहें opposite angles are equal, simple. Opposite sides are equal, simple. कितनी प्रॉपर्टीज बनाओगे, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और वहीं पर बेटा खास बात, खास वजह, खास चीजें देखो, ये वाला ट्रायंगल है ना, इसके कॉन्ग्रेंट होता है। ये है कौन सा, ए ओ बी किसके कॉन्ग्रेंट होता है, सी ओ डी के, ठीक है। ऐसे यहाँ पर होता है बी ओ सी किसके, बी ओ सी किसके, डी ओ ए के, ठीक है। ये सब ऐसे होते हैं क्योंकि उसमें वही लगा लेते हैं ना, एस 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 वाला, ठीक है, आसानी से आप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी का और भी कोई चीज अगर आपको नजर आती है तो लिख लो। नेक्स्ट, अगला क्या आने वाला है, ओ सर बहुत बेहतरीन टॉपिक आप बचे हैं ये तीन, इनके बारे में तो भाई कहना ही लाजवाब है, इतने भयंकर टॉपिक हैं, सारा खेल इनका होता है, हर जगह रोते गाते नजर आते हैं ये। Rhombus, rhombus. Rhombus क्या होता है इसको भी समझ लेते हैं। वैसे अभी मैं आपको एक बड़ा खास जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो में, वो पता है कैसे देने वाला हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट देने वाला हूँ। एक लाइन, एक लाइन, बस एक लाइन के अंदर इन चारों की कहानी खत्म हो जाएगी, ठीक है, बड़े आसानी से समझ पाओगे, ठीक है। Rhombus का मतलब है कि चारों साइड बराबर हैं, तो कुछ ऐसा ख्याल आने वाला है ना इनका, ओके। अगर ऐसा आ जाएगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम होने वाली है क्या? ये भी नहीं होने वाली है। दूसरा डायगोनल, ये बड़ा वाला होता है, ये छोटा वाला होता है, तो डायगोनल वन डायगोनल टू, पहली बात diagonal one diagonal two diagonal two. अच्छा नहीं, पहले तो सर जी आप डेफिनेशन लिखते थे, तो पहले डेफिनेशन लिखो क्या, if A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D, then A B C D को क्या बोलोगे, बोल दो क्या नाम है इसका, rhombus, ठीक है। दूसरी कोई डेफिनेशन नहीं है, सिंपल है। चारों साइड बराबर आ जाएं तो क्या होता है, rhombus होता है। सर अपोजिट साइड, बिल्कुल अपोजिट साइड जो होती है वो भी सब बराबर है। अपोजिट एंगल, बेटा अपोजिट एंगल कितना, आ, इसको अगर मैंने ए बी सी डी लिख दिया, ए बी सी डी, तो angle A is equal to angle B is equal to angle C is equal to angle D, ठीक है। तो लिखना गलत, क्या लिखना है हमें, angle A is equal to angle C, angle A is equal to angle C and angle B is equal to angle D. इस बात को समझ गए, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल। और वहीं पर तीसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट, इसके अंदर से दो फैक्ट निकल के आने वाले हैं डायगोनल्स के बारे में। डायगोनल्स, एस ठीक नहीं है, diagonals bisect each other at, ये जो एट का कंसेप्ट आया ना, ये पूरा का पूरा बड़ा स्टैंडर्ड कंसेप्ट है, क्योंकि सारी चीजें इसी से हैंडल होनी है। ईच अदर एट, चलो सिंपल वाला लिखते हैं 90 डिग्री, सब बच्चे जानते हैं इसको, लेकिन हाँ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आते हैं। ये जीरो, ये माने नब्बे, ये माने नब्बे, ये माने नब्बे, ये माने नब्बे। सर दो बार हो गया अब नब्बे, नब्बे एक बार कब आया था यहाँ पे, kite के डायगोनल राइट एंगल पे, ठीक है। दूसरे किसके, rhombus के डायगोनल राइट एंगल पर बाइसेक्ट करते हैं, kite के डायगोनल्स राइट एंगल पर इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। ये बाइसेक्ट वाला खेल है। चलो अब बाइसेक्ट वाला है तो ये वाला इसके बराबर होता है, ये वाला इसके बराबर होता है, इतनी बात भी पता है। अपोजिट एंगल भी पता है, बराबर होते हैं, ठीक है। Finally angle A O B is equal to B O C, इसके अंदर से देखो एक बात तो ये लिख सकता हूँ क्या कि O A is equal to O C, ये डायगोनल बाइसेक्ट तक, और एट 90 डिग्री का मतलब तो समझ ही गए हैं, O A is equal to O C and O B is equal to O D. दूसरी बात क्या है, एट 90 डिग्री के वजह से angle A O B is equal to angle, देखो यहाँ पे B O C is equal to angle C O D is equal to angle A O D. बात को समझ गए, क्लियर? कहानी हिट नहीं हुई? ओके, इतनी चीजें होती हैं इसके अंदर। अब बच गए हैं दो लोग, वो दो लोग कौन कौन से हैं? Rectangle and square. Rectangle and square. अगर हम rectangle की बात करें तो देखो ये तो सबसे सिंपल, सबसे सादा आदमी है ना, दुनिया का सबसे सीधा आदमी यही दिखाई देता है ज्योमेट्री के अंदर। वो बच्चे, बच्चों को मजा भी आता है इसमें, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करने में। सिंपल है, बस एरिया perimeter ही तो फाइंड करना है। और जैसे ही क्वेश्चन आता है क्या, if length of rectangle is increases by 10% and the breadth of the rectangle decrease by 70%, then what is the change in area? तो सर कठिन होते हैं क्वेश्चन। अरे भाई कुछ भी नहीं, ये बढ़ गया 110 हो गया, 110 माने 11, 70% कम हो गया तो कितना बचा होगा, 3, मतलब 30, कितना 33, 100 से कितना कम, आंसर निकाल के चेक कर लेना, वही अपना x प्लस वाई वाला फॉर्मूला, बच्चे वही रट के बैठे हैं ना, x plus y plus x y upon hundred. नहीं, जब क्वेश्चन सीरीज लेके आऊंगा ना, बिल्कुल चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं इन सबके, टेंशन नहीं लेनी है। क्वेश्चन सीरीज बाद में, पहले बेसिक ऑफ मैथमेटिक्स की Playlist बच्चों देख लो सभी, ये जरूरी है, ये आनी चाहिए, इसके बाद फिर बात करूंगा कभी। बेटा पहली बात इसमें डेफिनेशन, A B is equal to C D होनी चाहिए एंड और A D is equal to B D होनी चाहिए, सॉरी बी सी होनी चाहिए and D one is equal to D two होना चाहिए। सर जी इतनी लंबी डेफिनेशन, यस ये इतनी लंबी डेफिनेशन है ना, तो इतनी लंबी डेफिनेशन सर कैसे बनेगी? यस, अगर आपको Parallelogram प्रूव करना पड़ जाए कभी तो अपोजिट साइड को पैरेलल दिखा दो। अगर आपको Parallelogram प्रूव करना पड़ जाए तो अपोजिट साइड को इक्वल दिखा दो। दो डेफिनेशन बताई थी, यस। और वहीं पर अगर rectangle आ जाए तो rectangle को मतलब, मतलब कैसे प्रूव करेंगे बेटा? अपोजिट साइड इक्वल भी दिखानी पड़ेंगी, उनके साथ डायगोनल भी इक्वल दिखाने पड़ेंगे। इस बात को समझ गए? यस। दूसरी बात क्या करनी है, इनके जो चारों एंगल होते हैं ये 90 डिग्री होते हैं, मतलब angle A is equal to angle B is equal to angle C is equal to angle D is equal to 90 degree. तीसरी बात कर लेते हैं, इनके डायगोनल जो होते हैं ना वो बराबर होते हैं, वो तो हमें पता है पहले से, आपने लिख के बताया था। अब यहाँ पे ओ लिख देते हैं, ओ पे काट दिया इनने, तो इनके डायगोनल क्या करते हैं, diagonal bisect, diagonal bisects, bisect each other, okay. इस बात को भी हम लोग समझ गए होंगे। अगर ये डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर लिखा है तो इसका मतलब होता है कि O A is equal to O B and sorry O C, O B is equal to, अरे भाई O B is equal to O D, right. ये होता है। वहीं पे इसमें लिखा क्या है कि भाई डायगोनल बराबर है, डायगोनल बराबर है तो जितना ये है उतना ही ये है, उतना ही ये, उतना ही, चारों बराबर हो गए कि नहीं? Hence you can write here चारों बराबर, ये चारों टुकड़े बराबर। क्यों बराबर? क्योंकि हमें पहले से पता है कि डायगोनल बराबर होते हैं इसके, राइट। चलो अब आते हैं ये वाले एंगल इसके बराबर। मैंने पिछली वीडियो में आपसे क्वेश्चन किया था कि आपको सस्पेंस में जो वहां पे बताया गया था क्या क्या rectangle के डायगोनल 90 डिग्री पर काट सकते हैं? नेवर। आपका आंसर क्या? बिल्कुल नहीं। सर कैसे? अगर इसको मैं ऐसे खींचना शुरू करूं, बेटा ध्यान से समझना इन एंगल का कंडीशन क्या होगा, राइट। ये देखो, अभी एंगल इतने हैं, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल इतने हैं, ठीक है, इनको थोड़ा लंबा खींचना शुरू करो, लेंथ ऐसे ही रखो, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ये देखो ऐसे ही इतनी चौड़ाई रखता हूं, देखोगे पता चलेगा आपको, ठीक है। ये देखो डायगोनल लंबे हो जाएंगे, डायगोनल जितने बढ़ते जाएंगे उतना ही एंगल कम होता जाएगा। देखो यहीं पे अगर ऐसे बढ़ा दो, ठीक है, इधर भी बढ़ा दो, ठीक है, अब बताना आएगा, ये एंगल देख रहे हो ना, कम हो गए कि नहीं? जितना लंबा खींच दोगे उतने एंगल कम होंगे, ठीक है। अगर इसे तुम बंद करना शुरू करोगे तो फाइनली क्या पत, पता चलेगा कि ये एंगल बराबर तब होगा जब ये चारों बराबर हो जाएंगे, और जब चारों बराबर हो जाएंगे तब तक क्या रहा होगा, ये चारों की चारों साइड बराबर हो गई होगी, और जब चारों साइड बराबर हो गई होंगी तो क्या बन गया होगा, Square बन गया हो गया। समझ गए ना, तब तक वो Square बन गया होगा। तो इसलिए rectangle के डायगोनल कभी भी बाइसेक्ट, ओ सॉरी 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 90 डिग्री पर बाइसेक्ट नहीं कर सकते। बात को समझ गए? तो अभी तक जो हम टॉपिक पढ़ चुके हैं वो ये थे सब के सब टॉपिक। अब बचा है एक स्पेशल आदमी, ठीक है, वो है Square, सबसे स्पेशल सबसे इंपॉर्टेंट Square लास्ट है, टेंशन न लो, इसके अंदर की कला सीखते हैं हम लोग, ठीक है। ये देखो चारों साइड बराबर, पहला कंसेप्ट लिख लोगे आप लोग। सर डेफिनेशन बताओ वही मैथमेटिकली बेटा, if A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D then rhombus. Sir आपने बताया था ये अगर चारों बराबर कर दो तो क्या rhombus, और इन चारों को बराबर करने के साथ साथ D one is equal to D two कर दो, राइट, तो Square डन। दूसरी बात, A B is equal to A B parallel to C D and A D parallel to B C, ये सभी पैरेललोग्राम्स में होता है, चार के चार लोग जो हैं उन सब में होता है। वहीं पे डायगोनल बराबर हैं, तो देखो जब डायगोनल बराबर होंगे, अभी जो मैंने केस समझाया था 90 होने पर ही तो Square बना रहे थे, rectangle को खींच के अगर ऐसे कर दो तो चारों साइड बराबर और सभी एंगल बराबर हो रहे थे ना, चारों एंगल बराबर होंगे तो 90 90 के हो जाएंगे कि नहीं, तो लिख दो angle A O B is equal to angle B O C is equal to angle A O B, B O C, C O D, is equal to angle AOD is equal to किसके बराबर, 90 डिग्री के बराबर। अच्छा सर ये लाइन जो आई है ना वो कहाँ से आई होगी, यहाँ से। Diagonals bisect each other at, sir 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 ये वाली लाइन तीन बार आ चुकी है अब तक, एट 90 डिग्री वाली। पहली बार कब आई थी? kite पर, लेकिन kite में बाइसेक्ट नहीं था, इंटरसेक्ट था। हेलो याद कर लो, रट लो, बहुत बेहतरीन चीजें हैं भाई। दूसरा सर दोबारा ये कब आया था? एट rhombus में। rhombus में क्या था? बाइसेक्ट के साथ एट 90 डिग्री। तीसरा कब आया? क्या है ये? Square. Square में क्या है? बाइसेक्ट के साथ at 90 degree, bisect at 90 degree, bisect at 90 degree, intersect at 90 degree. इस बात को समझ गए हैं हम लोग। जितनी भी चीजें देख रहे हैं ना बड़ी बेहतर तरीके से एक एक प्रॉपर्टी को बस बना लो, लिख लो। लिखने का काम आपका है, लिखना कैसे है ये टेंशन तुम्हारी है, पढ़ाना कैसे ये टेंशन मेरी थी, ठीक है। लिखने और सीखने का काम तुम्हारा है। हम्म चलिए ये चीज डन हो गई। चलो अब देखो इसी के अंदर सारा सब खेल। सर ये एक चीज मुझे नहीं समझ आई अभी तक। आपने ये बोला था कि Square जो है ना ये सब कुछ होता है, Square जो है वो rhombus भी होता है, Square Parallelogram भी होता है, Square rectangle भी होता है, Square Quadrilateral भी होता है, सब कुछ होता है। ये होता क्यों है ये नहीं समझ आया बेटा। Parallelogram के पास एक कंडीशन है, क्या कहता है? हम Parallelogram हो जाएंगे, अपोजिट साइड पैरेलल दिखा दो, बस सिंपल। इसने कहा हम तो ऑलरेडी पैरेलल है, तो हम Parallelogram है कि नहीं? बोला है, ठीक, डन। दूसरी बात, rhombus क्या कहता है? Rhombus कहता है कि भाई हम अपोजिट साइड पैरेलल तो रखते हैं, ठीक है, इसके साथ साथ बाइसेक्ट एट 90 डिग्री भी है, हम बाइसेक्ट एट 90 डिग्री भी होते हैं। और देखो जब जब 90 पर काटेंगे, बाइसेक्ट के साथ 90 पर काटेंगे, वहां साइड बराबर होती हैं। इन्हीं को तो rhombus और Square कहते हैं, राइट।
तो Square बोला कि भाई देखो हम तुम्हारी कंडीशन पूरी करते हैं, हम पैरेलल भी होते हैं और हम 90 डिग्री पे बाइसेक्ट भी करते हैं, डायगोनल हमारे बाइसेक्ट भी करते हैं, इस बात को भी समझ गए होंगे। तो ये अब rhombus भी हो गया। rectangle मिला, rectangle बोला कि भाई मैं अपोजिट साइड में इक्वल हूं, बोला मैं भी अपोजिट साइड में इक्वल हूं, समझ गए बात को। फिर बोला नहीं मेरे चारों एंगल 90 डिग्री होते हैं, बोला तो मैं कौन सा कम हूं, मेरे भी चारों एंगल 90 डिग्री होते हैं। इसने कहा मेरे डायगोनल बराबर, बोले ले मेरे भी डायगोनल बराबर, खत्म। इसका मतलब है कि जो Square है वो rectangle होता है, Square जो है वो rhombus होता है, Square जो है वो Parallelogram होता है। क्लियर? अब कौन क्या होता है, कैसे होता है, मैंने एक चीज को एक्सप्लेन किया, ऐसे ही हमने जो प्रॉपर्टी सिखा दी है आपको, इन्हीं को लिख लिख करके दिमाग लगाओ। अरे भाई क्रिएटिविटी तो लेकर आओ अपने अंदर, क्रिएटिविटी लेकर आ जाओ मैथमेटिक्स के लिए। हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं, आपसे अच्छा सीखने वाला कोई नहीं होगा। क्रिएटिविटी से सीखो, लेकर आ जाओ क्रिएटिविटी अपने दिमाग पर, बेहतरीन से बेहतरीन तरीके के मैथमेटिक्स को, ज्योमेट्री को आसानी से समझ पाओगे। वहीं पे ट्रिग्नोमेट्री के लिए भी लेके आ रहा हूँ बहुत धांसू सा कंसेप्ट। सर्कल के लिए तो मैंने पढ़ा ही दिया है, क्या पढ़ा दिया मैंने सर्कल अभी, जानकारी बस केवल, क्वेश्चन एक भी नहीं कराया। क्वेश्चन सीरीज के लिए ढूंढ लो, Playlist मिल जाए तो क्वेश्चन सीरीज बनाने वाला हूँ और उस पर देखना, किसी भी एग्जाम एमसीक्यू क्वेश्चन डालेंगे सारे, किसी भी एग्जाम के लिए आप इतने सफिशिएंट बना देंगे कि ऑप्शन देखोगे टिक करोगे, है ना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और ये सब्सक्राइब पता है कैसे, पढ़ाने के चक्कर में और तुम पढ़ने के चक्कर में भूल भूल गए हो, इसे सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी हिट कर लो, क्यों, अगली वीडियो आने वाली है उसका नोटिफिकेशन नहीं तो ढूंढना पड़ेगा Playlist में। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उनको भी देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। देखो भाई नॉलेज के मामले में नहीं कह सकते, हंसी मजाक कॉमेडी नहीं होता, नॉलेज के मामले में आपको मिलेगा, सब मिलेगा, बेहतरीन मिलेगा। ऐसी एक भी चीज नहीं छोड़ी जाएगी जो आपके पैटर्न से बाहर हो, आपको ज़रूरत हो उस चीज़ की और वो ना मिले, है ना। Thanks for watching this video, bye bye, take care.